लकनव से फदेपुर जा रहे पूर मुख्य मंत्री अखिलेश यादव का चेयर मैं राम बाबु गुपता की अगुवाई में सैक्डो सपाईयों ने जोरदार स्वागत किया इस दोरान पत्रकार वार्ता में सपा के रास्य अध्यक्ष अखिलेश यादव ने संबोधित करते हुए भाजपा सरकार को जमकर कोसा उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार से जनता का महुब भंग हो गया है उन्में कहा कि C.A.A. केवल मुस्लिम नहीं जन विरोदी है इससे हर जाती धर्म के लोग परभावित होंगे जिनके पास पैतरी घरों के अभी लेख नहीं होंगे उन्हें दिक्कत होगी भाजपा ने सबका साथ सबका विकास का जूटा नारा दिया है इस सरकार में किसान, मजदूर, छात्र, क्रम्चारी सब भी धुखी है विकास पूरी तरह से ठप हो चुके है इस सरकार ने जाडू और शोचालिये दो कामों से सबसे अधिक जोर दिया है लेकिन शोचाले वस्वच्था दोनों किसी ती किसी से छिपी नहीं है सपा ने जो भी काम किये है वह अभी तक दिख रहे हैं उनके लिए लैपटोप अभी तक काम कर रहे हैं कन्या विध्या धन योजना को लोग अभी तक याद कर रहे हैं बाजपा ने जो गंगा सफाई के नाम पर सिर्फ नालों में खड़े होकर सैल्फी लेने का काम किया है अखिलेश यादव ने सरकार बनने पर किसान ववेपारी के हित में फैसले ले जाने का वादा किया है उन्होंने सपाईयों से जन विरोधी सरकार को हटवाने का अहवान भी किया है राय बरेली से सवदाता सुधी रगनी होतरी के रिपॉर्ट ये बहुत मैदबूर्ट सवाल है ये बहुती आम जनता से जरुवा सवाल है किसान से जुड़ा तो है ये वेपारी उसे भी जुड़ा है आम जनता से जुड़ा है और दिल्ली के बाद ये बहुत शड़ी है कि बिजली की कीमत क्या दिल ली जाए हम इस समय यही वरुसा दिला सकते हैं कि इस सरकार ने कोई भी बिली बनाने का कारखाना या बिली बनाने का कोई इंतजाम नहीं किया है आने वाले समय में समाजवादी पार्टी फैसा लेगी कि किसानों को और सुबधाय कैसे दी जाएं जब समाजवादी सरकार थी तो उनको सिचाई मुफ्स कर दी थी इसलिए बिजली की मदद कैसी की जाए किसान से आने वाले समय में हम फैसला लेंगे लेकि अभी इंतजार करेंगे क्योंकि डेवल इंजन की सरकार है इसने महंगी बिजली कर दी बदाव डेवल इंजन की सरकार महंगी बिजली अटाइये सरकार को और सुविधां पाये के सान। आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें। घंदेवाद।